नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन bansal, वास्तु कंसल्टेंट। जो मैंने सीरीज़ चालू की है वो Plot चयन से लेकर घर निर्माण और घर निर्माण से लेकर गृहप्रवेश तक। इस सीरीज़ में आज मैं आपके लिए सेकंड पार्ट लेकर आया हूँ, पार्ट टू, भाग दो लेकर आया हूँ, जिसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि Plot की शुद्धि कैसे की जाती है। आपने किसी सोसाइटी के अंदर Plot लिया है, किसी कॉलोनी के अंदर Plot लिया है, या जहाँ भी आपने Plot परचेज किया है, तो ऐसे में Plot की शुद्धि कैसे की जाती है, आज मैं इसके बारे में बताना चाहूँगा। वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपना अनुभव आप लोगों के साथ साझा कर रहा हूँ। आपने जो भी Plot परचेज किया है, सबसे पहले तो उसमें ये देखें कि उस Plot के अंदर कूड़ा तो नहीं पड़ा है, उस Plot को कॉलोनी वालों ने कूड़ा घर तो नहीं बना रखा। यदि कूड़ा घर बना हुआ है तो मैं आपको कहना चाहूँगा, सबसे पहले उस Plot के अंदर से जितना भी कूड़ा है उस कूड़े को सारे को साफ करवाएं। होता क्या है, जब आसपास में बिल्डिंग बनती है तो सभी व्यक्ति अपनी बिल्डिंग का कबाड़, मलबा सब Plot के अंदर डालकर चले जाते हैं। जब घर बन जाते हैं आसपास में तो उनके पास जो भी कूड़ा निकलता है, घर का जितना भी कचरा होता है, ज़्यादातर कचरा Plot के अंदर ही डाल दिया जाता है। अच्छी सोसाइटी है तो वहाँ पे इन बातों का थोड़ा सा ध्यान रखा जाता है, लेकिन सोसाइटी हल्की है, लोकल कॉलोनी है, तो वहाँ पे मोस्टली देखने में आता है कि Plot के अंदर कूड़ा डालना शुरू कर दिया जाता है और उसको कूड़ा घर बना दिया जाता है। आपने ऐसे Plot का चुनाव किया है तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि Plot के अंदर से उस कूड़े को, उस कबाड़ को, उस मलबे को साफ कराएं। जब तक आपके Plot के अंदर से साफ मिट्टी नहीं आती तब तक आप उस सारे मलबे को निकलवाते रहें। जैसे ही वो मलबा सारा निकलेगा, उस मलबे के बाद उसके अंदर आपने ताज़ी मिट्टी, फ्रेश मिट्टी भरवानी है। शास्त्रों में कहा गया है, एक आदमी की लंबाई जितनी मिट्टी की खुदाई करके उस मिट्टी को बाहर निकलवाएं और उसके बाद खेतों की ताज़ी मिट्टी लाकर उसको छनवाकर उसको Plot के अंदर भरना चाहिए। ये कहना हर व्यक्ति के लिए बड़ा आसान है, लेकिन करना बड़ा मुश्किल होता है। दिक्कत कहाँ कहाँ आती है, कुछ प्रैक्टिकल बातें भी मैं आपको बताना चाहूँगा, क्योंकि मेरा अपना तेईस सालों का अनुभव रहा है और मैंने इन तेईस सालों में बहुत कुछ सीखा है। जो चीज़ें मैंने सीखी है वो आप लोगों के साथ भी साझा कर रहा हूँ।
आसपास में पुरानी बिल्डिंगें बनी हुई है, साथ लगती हुई पुरानी बिल्डिंग है, पीछे लगती हुई पुरानी बिल्डिंग है, आप अपने Plot की छः फुट गहरी खुदाई करवाते हैं तो साथ वाली बिल्डिंग तो झुक जाएगी। यदि आप गलती से बारिश के दिनों में खुदाई करवा देते हैं और उसकी फीलिंग नहीं होती और बारिश आ जाए, अपनी बिल्डिंग तो बाद में बनाएंगे, पहले आपको पड़ोसी की बिल्डिंग बनानी पड़ सकती है। तो इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा कि हमेशा ध्यान रखें, जब भी आप कोई भी Plot लेते हैं उसकी शुद्धि करते हैं, जो Plot के अंदर कबाड़ होता है उस कबाड़ को पूरे को निकलवाएं और वहाँ पर ताज़ी मिट्टी भरवाएं। मिट्टी का लेवल आपके रोड के लेवल से ऊंचा होना चाहिए। ये काम तो आपको Plot लेते ही सबसे पहले करना चाहिए। जब आपने अपने Plot के अंदर बिल्डिंग बनानी है, घर बनाना है, तब आप उसकी नींव की खुदाई करके आप अपने Plot के अंदर बिल्डिंग बना सकते हैं। लेकिन Plot के अंदर मिट्टी का लेवल आपका रोड के लेवल से ऊंचा होना ही चाहिए, चाहे आपका Plot किसी भी दिशा का क्यों ना हो। शास्त्रों में कहा गया है, जिस Plot के अंदर, जिस भूमि के अंदर चूहों के बिल हो, सांप की बाम्बी हो, दीमक हो, कांटे वाली झाड़ियाँ उगी हुई हो, ऐसे Plot के अंदर कंस्ट्रक्शन नहीं करनी चाहिए। लेकिन आज के दौर को देखते हुए, पुराना समय अलग था, आज का समय अलग है। पुराने समय में जगह बहुत खुली खाली होती थी और आदमी जहाँ चाहता था वहाँ अपना घर बना लेता था। लेकिन आज के दौर में पब्लिक आबादी इतनी हो गई है कि जहाँ भी, जिस भी कॉलोनी के अंदर जैसा भी Plot मिलता है, उस Plot के अंदर व्यक्ति को अपना घर बनाना होता है। वहाँ पर आज के दौर में सांप की बाम्बी मिलना बड़ा मुश्किल है, चूहों के बिल मिलने बड़े मुश्किल होते हैं। हाँ, दीमक हर घर के अंदर मिलती है, चाहे आप अपना नया घर बना रहे हैं, चाहे आपने पुराना घर बनाया हुआ है, ज़्यादातर बिल्डिंगों में दीमक घर के अंदर ज़रूर मिलती है। शास्त्रों में जो बातें कही गई है वो पुराने समय के हिसाब से कही गई है, लेकिन आज के समय में आप कहीं भी चले जाएं, चाहे आप मेट्रो सिटी में जाएं, चाहे आप कहीं भी रहते हैं, किसी भी स्टेट में रहते हैं, किसी भी सिटी के अंदर रहते हैं, ऐसा नहीं है कि वहाँ पे दीमक ना हो। कितने ही आप ट्रीटमेंट क्यों ना करा लें, फिर भी देर से उस घर के अंदर दीमक आ ही जाती है। तो ऐसे में मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप कोई भी Plot लेते हैं तो इन खास बातों का ज़रूर ध्यान रखें। जब आप अपने Plot के अंदर से सारा कबाड़ निकलवा देते हैं, उसके बाद आप अपने Plot के अंदर गंगा जल का छिड़काव करें और जब उस Plot के अंदर ताज़ी मिट्टी भर जाए उसके बाद आप गंगा जल का छिड़काव ज़रूर करें। ऐसा करने से आपके Plot की शुद्धि हो जाती है। तो आज जो बात मैंने आपको बताई है Plot की शुद्धि के बारे में, इस प्रकार से आप अपने Plot की शुद्धि कर सकते हैं। इसी के साथ आप एक काम और कर सकते हैं, जो आपका अपना Plot है, अपने Plot के साउथ ईस्ट कॉर्नर में, साउथ जोन में, यानी साउथ ईस्ट कॉर्नर से लेकर साउथ के जोन तक, उस Plot के अंदर आप दिए भी जला सकते हैं। ऐसा करने से भी आपके Plot के अंदर शुद्धि हो जाती है। दिया आप किस चीज़ का लगा सकते हैं? देसी घी का लगा सकते हैं, तिल के तेल का लगा सकते हैं। जब आप अपने Plot के अंदर कंस्ट्रक्शन चालू करें तो कंस्ट्रक्शन चालू करने से पहले उसमें लगभग पंद्रह दिन शाम को जोत जरूर जले। ऐसा करने से भी आपके Plot की शुद्धि हो जाती है। आज का जो विषय था Plot की शुद्धि, जो एक साधारण सा सिंपल सा उपाय है और हर व्यक्ति ये उपाय कर सकता है, वो उपाय मैंने आप लोगों को बताए हैं। मैंने आपके साथ वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपना अनुभव शेयर किया है। मेरी वीडियो आपको पसंद आई तो आप मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप पर, व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि मैंने भी एक आप लोगों के लिए कोशिश की है कि इस सीरीज़ को, यानी Plot के चयन से लेके गृहप्रवेश तक, इसमें जितने भी विषय आते हैं उन सभी विषयों को इस सीरीज़ में कवर करूंगा। जैसे मैं अपनी इस सीरीज़ में आप लोगों की घर बनाने के लिए हिम्मत बढ़ा रहा हूं, वैसे ही आप मेरी भी हिम्मत बढ़ाने के लिए यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में मैसेज ज़रूर लिखें। आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरी वीडियो में जो भी विषय दिया गया है, जो भी बात आपको अच्छी लगती है वो उसके अंदर लिखें, और आपको मेरी वीडियो पसंद नहीं आती तो उसके बारे में भी आप मैसेज ज़रूर करें। हो सकता है कुछ कमियां हों तो मैं उन कमियों को सुधारने की कोशिश ज़रूर करूंगा, क्योंकि मैंने ये सीरीज़ आप लोगों के लिए बनानी है। एक कदम आप आगे बढ़ाएंगे तो दो कदम मैं आप लोगों के लिए आगे ज़रूर बढ़ाऊंगा। मैंने आप लोगों को वादा किया है कि मैं अपनी इस सीरीज़ में आपको वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपना अनुभव ज़रूर बताऊंगा। ये हमारी जो सीरीज़ है Plot खरीदने से लेकर गृहप्रवेश तक की है, और इसमें जितने भी विषय आएंगे वो सारे विषय मैं एक एक करके आप लोगों के लिए क्लियर करूंगा। आपको Plot खरीदने से लेकर Plot बनाने तक मैक्सिमम जानकारी मेरी इस सीरीज़ में ज़रूर मिलेगी, इसलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। नमस्कार।